नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। मीलॉर्ड, जस्टिस हो गया। वाकई इस तरह का जस्टिस, इस तरह का न्याय शायद ही भारतीय न्यायपालिका के इतिहास में पहले कभी हुआ हो। ना कोई वादी रहे, ना प्रतिवादी रहे, ना ही किसी के साथ जो नाइंसाफी हुई है उसके पक्ष में बोलने वाला, कानूनी लड़ाई लड़ने वाला कोई भी ना रहे। शायद जो नया इंडिया है, उसका जो नया नॉर्मल है, उस न्यू नॉर्मल में भारतीय न्याय प्रणाली किस तरह से काम करे, इस बारे में आपका यह जो फैसला आया है, जो आपने Ehsan jafri मामले में सुनाया है, वह एक नई लकीर खींचता है। वह नई लकीर संसद से लेकर न्यायपालिका तक साथ खड़ी होती है, जिस पर चर्चा करना, बात करना कितना संभव हो पाएगा, कब तक संभव हो पाएगा, शायद हम और आप यह भी बताने की स्थिति में आज की तारीख में नहीं है। थोड़ा सा याद दिलाते हैं अभी जो Supreme Court में मीलॉर्ड बैठे हैं उनको कि इसी अदालत ने दो हज़ार चार में क्या कहा था, गुजरात में दो हज़ार दो में जो कत्लेआम हुआ था उसके बारे में। उन्होंने सीधे सीधे इसकी तुलना की थी रोम से, रोम के उस बिंब से कि जब रोम जल रहा था तब नीरो कैसे बांसुरी बजा रहा था। और आज देखिए यही अदालत बता रही है कि ना रोम है ना नीरो है। उस समय कोर्ट कहता है सामने जो आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर कि आधुनिक दौर के नीरो कहीं और देख रहे थे, जस्ट बेस्ट बेकरी और मासूम बच्चे जलाए जा रहे थे। इस तरह वह कोशिश कर रहे थे कि कैसे अपराध के दोषियों को बचाया जा सके। अब देखिए, यह था हमारा Supreme Court दो हज़ार चार में, और दो हज़ार बाईस में यानी दो हज़ार दो हुआ उसके ठीक बीस साल बाद zakia jafri, जो Ehsan jafri की पत्नी हैं और पिछले बीस सालों से अदालत के दरवाजे खटखटा रही हैं, कोशिश कर रही हैं कि उनकी आंखों के आगे उनके शौहर को जिस तरह से मारा गया था, जिस तरह से जलाया गया था, उसमें इंसाफ हो। उनके बारे में आज की तारीख में मीलॉर्ड आपको लगा कि उन्हें बहकाया जा रहा है। कुछ लोग हैं जो उन्हें बहका रहे हैं, कुछ लोग हैं जो यह चाहते हैं कि यह सारा मामला जिंदा रहे। मानो इंसाफ कुछ समय तक के लिए ही उसकी कोशिश की जानी चाहिए। बीस साल हो गए तब से लेकर अभी तक जो लोग zakia jafri के साथ खड़े हुए हैं, आज आपने जो सुनाया उसकी बदौलत वे पीछे हैं, गिरफ्तार हैं। एक बात बहुत अहम कि यह फैसला किस तरफ देश को ले जाएगा, देश की जमहूरियत या लोकतंत्र को ले जाएगा, और जमहूरियत को बचाने वाले या इंसाफ के लिए खड़े होने वाले लोगों को किस तरफ ले जाएगा यह, क्योंकि इसने बहुत साफ कर दिया है कि अगर जुल्म मुसलमानों के ऊपर हुआ है, जैसा कि इस मामले में हम जानते हैं कि दो हज़ार दो में गुजरात में किस बड़े पैमाने पर कत्लेआम हुआ था, लोगों ने रिकॉर्ड किया था, डॉक्यूमेंट किया गया था, सब कुछ हुआ था। और इसके पक्ष में जो लोग खड़े हुए थे, जिन्होंने बहुत निर्भीक ढंग से लड़ाई लड़ी थी, वे सब, या यूं कहिए कि उनमें से जो बहुत अहम चेहरे तीन हैं जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं, संजीव भट्ट, teesta setalvad और श्रीकुमार, यह तीनों लोग सलाखों के पीछे हैं। और इसका संदेश बहुत साफ है कि जब निशाने पे मुसलमान हो तो उन्हें बचाने या उनके लिए लड़ाई लड़ने में साथ आने वाला अगर हिंदू होगा तो वह भी बख्शा नहीं जाएगा। और देखिए, ये महज इत्तेफाक नहीं है कि एक तरफ Supreme Court अपना बयान देता है, Supreme Court अपना फैसला देता है, और ठीक उसके बाद देश के गृह मंत्री amit shah खुलकर मीडिया के सामने आते हैं। वह इंटरव्यू में बताते हैं कि किस तरह से ए सी में बैठे लोग, कुछ लोग इस पूरे मामले में किस तरह से साजिश कर रहे थे। जब देश के गृह मंत्री का यह ग्रीन सिग्नल गुजरात पहुंचता है तो सारा मामला हमारे सामने आता है। किस तरह से तेजी से घटनाक्रम घटित हुआ यह हम सबने देखा।
आज Supreme Court ने यह भी कह दिया कि zakia jafri किसी और के निर्देशन पर काम करती थी। कई सारे विक्टिम्स का एफिडेविट एन जी ओ ने साइन कर दिए, विक्टिम को मालूम ही नहीं है।
आपके हिसाब से किसने किया, क्यों किया zakia jafri के?
सब जानते हैं ना कि teesta setalvad जी की एन जी ओ ये सब कर रही थी। गुजरात में हमारी सरकार थी, मगर जो एन जी ओ थे उसको भारत सरकार ने मदद करी है, सब जानते हैं। और केवल और केवल modi जी को टारगेट बनाकर ये सब किया गया।
यहाँ पर जिस शख्स की हम बात कर रहे हैं, जिस शख्स को न्याय दिलाने के लिए उनकी पत्नी बीस साल से संघर्ष कर रही हैं, उनके बारे में कुछ चंद बातें करना बेहद जरूरी है। Ehsan jafri Ehsan jafri अहमदाबाद से चुने जाने वाले पहले मुस्लिम सांसद थे और एक बहुत अहम बात कि वह ट्रेड यूनियन एक्टिविस्ट थे। उन्नीस सौ उनसठ में जब अहमदाबाद में सांप्रदायिक हिंसा हुई थी तो उनका घर जला दिया गया था, बहुत मुश्किल से वह बचे थे। और उनका हौसला देखिए कि वह अहमदाबाद के उसी इलाके में वापस आए, उन्होंने वहीं घर बनाया, gulbarg society बनाई। और दो हज़ार दो में जब हिंसा हुई उस समय हम सोच सकते हैं कि आखिर क्यों gulbarg society को इतने बड़े पैमाने पर हिंसा करने वालों ने निशाने पर लिया, क्योंकि इलाके के तमाम मुसलमान वहां पनाह लिए हुए थे। और आज की तारीख में यह मामला इसलिए भी एक प्रेसिडेंस है क्योंकि इससे तकरीबन यह सेट हो गया है कि भारतीय राजनीति में जब स्टेट स्पॉन्सर हिंसा होती है, जब राज्य सरकारें उसमें दोषी होती हैं, वहां पर न्याय मिलना कितना मुश्किल है। सिर्फ मुश्किल ही नहीं, वहां पर न्याय के लिए जो लोग लड़ाई करते हैं उनके लिए जेल इंतजार कर रहा होता है। दस साल केस चला, तीन सौ पन्ने का फैसला चंद घंटों में गुजरात पुलिस ने पढ़ लिया, कानूनी राय ले ली, दस पेजों की एफ I R तैयार हो गई, teesta setalvad और श्रीकुमार को गिरफ्तार कर लिया गया। दोस्तों, एक बात बहुत जरूरी है लोगों को याद दिलाना, बतलाना और स्मृति में ताजा करना कि आखिर teesta setalvad को क्यों इस तरह से निशाने पे लिया गया। teesta setalvad वह निर्भीक मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं जिन्होंने गुजरात में दो हज़ार दो में जब पूरे बड़े पैमाने पर हिंसा थी, ऐसे नौ बड़े मामलों में जो हिंसा के मामले हुए थे, जहां बहुत बड़े पैमाने पे सामूहिक बलात्कार, हत्याएं, अनगिनत चीजें सामने आई थीं, ऐसे अड़सठ केसेस में एक सौ बीस कन्विक्शन हासिल किया था, यानी दोषियों को सलाखों के पीछे तक पहुंचाने में बहुत अहम भूमिका रही teesta setalvad की। बिल्किस बानो को भी इंसाफ मिल पाया क्योंकि teesta और बाकी तमाम लोग उनके पक्ष में खड़े थे। न्याय की जो कठिन लड़ाई लड़ी उसमें वे सारे लोग शामिल थे। बिल्किस बानो वह निर्भीक महिला है गुजरात की जिनके साथ सामूहिक बलात्कार हुआ, बच्चे को मार डाला गया और उसके बाद वह दर बदर भटकती रही। उन्होंने अपना राज्य छोड़ दिया, पता बदल दिया, लेकिन इंसाफ की लड़ाई लड़ती रही और अंततः दोषियों को सजा दिलाने में कामयाब हुई। हमने देखा है कि जब स्टेट स्पॉन्सर्ड हिंसा होती है, यानी राज्य के नेतृत्व में हिंसा होती है, माइनॉरिटी को निशाने पे लिया जाता है, ऐसे अनगिनत मामले जो हुए हैं भारत में, उनमें न्याय मिलना कितना लंबा होता है, कितना जटिल होता है, चाहे चौरासी का मामला हो या उससे पहले अनगिनत, चाहे आसाम का नल्ली का मामला हो, हर जगह वहां बहुत मुश्किल हुई। गुजरात दो हज़ार दो में सिविल सोसाइटी क्योंकि मजबूत थी, उसने डॉक्यूमेंट किया, इसलिए ये तमाम मामले, उनमें से कुछ मामलों में सजा हुई। लेकिन उसके बाद जिस तरह से निशाने पर वहां के तत्कालीन मुख्यमंत्री और गृहमंत्री आए, शायद यह सबसे बड़ा पेच था। यह एक ऐसी वॉशिंग मशीन की जरूरत थी कि जो तमाम दाग हैं इन्हें धो दिया जाए, जिसकी कोशिश इस समय अदालत के जरिए की गई है। जहां इतिहास बदला जा रहा है, जहां पर लोगों की स्मृति से, याददाश्त से बहुत सी अहम चीजें मिटाई जा रही हैं, वहां पर ये जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म लोगों ने किया, जिसकी वजह से पता चला कि मारने वाले लोग किस तरह से छुपे हुए कैमरे के सामने बता रहे थे कि मास्टरमाइंड कौन है, कौन लोग हैं जिन्हें उनका वरदहस्त उन्हें मिला हुआ था। इसमें जो बाबू बजरंगी हैं, इनका यह वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें खुलकर तमाम तार आते हैं।
जो गुजरात में नरेंद्र भाई ने किया है वो कोई नहीं कर सकता। यदि नरेंद्र भाई हमको, नरेंद्र भाई का साथ नहीं होता कि उसका प्रतिकार दे भी नहीं सकते। ऐसे फायरिंग करते थे इस साइड में, और बोलते थे, बोले क्या यार तुम लोग घुसो, बोले ये घर में घुसे तो यहाँ से सिलेंडर लिया और हमारी धड़ा फूटे, ट्यूबवेल तो थी हमारे पास उस टाइम तो हमने मजा ही और था साहब। कमिश्नर रात को आए ना साहब, उन्होंने बोला एक जगह इतना बड़ा हो जाएगा तो मेरा भी तकलीफ होगा। उन्होंने उठा के सब अहमदाबाद में फिंकवा दी, सब सिविल में लाके अलग अलग जगह से पोस्टमार्टम किया कि वहां से बताई, वहां से बताई, वहां से बताई, वो उनको करना पड़ा। हमको गर्व है कि ऐसा एक बार दो बार मौका आ जाए और भी तो और मरते मरते ये तो देखते जावे, पनपने नहीं चाहिए। मैं तो आज भी बोलता हूँ साहब कि कुछ भी हो, लेडीज हो, बच्चे हो, कुछ भी हो, काटने से कुछ मारो काटो जला।
लेकिन मीलॉर्ड, शायद ये वीडियो, ये तथ्य, ये डॉक्यूमेंट्स बहुत पुराने हो गए हैं। शायद यही वजह है कि जब teesta को गिरफ्तार किया गया उस समय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत बड़े पैमाने पर विरोध में आवाज़ें उठी। संयुक्त राष्ट्र की special rapporteur, human rights defender Mary Lawlor ने साफ कहा, उन्होंने teesta की गिरफ्तारी पर गंभीर चिंता जताई और उन्होंने कहा कि उनकी तुरंत रिहाई होनी चाहिए। उनको जिस तरह से निशाने पे लिया जा रहा है, विक्टिमाइज किया जा रहा है, यह सरासर गलत है। लेकिन सवाल यह है कि जो सारी मांगे उठ रही हैं इनकी सुनवाई कहाँ और कौन सा मंच करेगा। तो आइए देखते हैं कि Supreme Court में इस फैसले को सुनाने वाले जो मीलॉर्ड हैं वे लोग कौन हैं जिन्होंने zakia jafri के दस साल पुराने मामले पर यह अहम फैसला सुनाया है। दिनेश महेश्वरी, यह वह जज हैं जिन्हें बत्तीस थर्टी टू वरिष्ठ जजों की जो पूरी लाइन लगी हुई थी उसे साइडलाइन करके जज बनाया गया Supreme Court का। इनका नाम तो कोलिजियम में भी नहीं था। दूसरे शख्स जिनकी फोटो आपको दिखाई दे रही है इस समय स्क्रीन पर, इनका नाम है ए एम खानविलकर। जुलाई में यानी बस अगले महीने ही वह रिटायर होने वाले हैं। उनकी ख्याति यू टर्न लेने वाले जजों के तौर पर काफी है, चाहे वो सबरीमला वाला फैसला हो या कुछ और फैसले। और सबसे अहम बात कि उन्होंने ही दिनेश महेश्वरी के साथ जो विवादित सेंट्रल विस्ता वाला जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसे मंजूरी दी थी। अब निश्चित तौर पर हम और आप देखेंगे कि रिटायर होने के बाद उनकी कहाँ पोस्टिंग होती है, कैसे पोस्टिंग होती है। तीसरे जज हैं सी टी रवि कुमार, जिन्हें ऊपर से यानी पैराशूट के तौर पर इस पैनल में डाला गया। वह Supreme Court के जज बनने से पहले किसी भी स्टेट के चीफ जस्टिस नहीं थे। अब देखिए कि इन तीन जज, इन तीन मिलॉर्ड्स ने किन लोगों को दोषी बनाया या उनका जो फैसला था उसकी गाज गुजरात के जो I P S Sanjeev Bhatt, जो पहले से सलाखों के पीछे हैं, उनके ऊपर पड़ती है। गुजरात के जो पूर्व D G P R B Shrikumar हैं, उनके ऊपर पड़ती है। पत्रकार व human right activist Teesta Setalvad उनके ऊपर पड़ती है। यह सब कुछ इतना सीधे सीधे सबके सामने हो रहा है, जिस तरह से teesta setalvad को मुंबई से गिरफ्तार किया गया और जो पूरा का पूरा घटनाक्रम हमारे सामने आया, उससे एक बात बहुत साफ लगती है कि यह पहले से तैयार प्रशासन की कार्रवाई थी, जिसके बारे में कांता प्रसाद, जो ex registrar general of court Uttarakhand और पूर्व जज हैं, उन्होंने जो अपने ट्वीट पर कहा है उससे साफ होता है, क्योंकि वह इशारा देते हैं कि यह सब पहले से तय लगता है, प्री डिजाइंड है। और दोस्तों, हमें भूलना नहीं चाहिए कि पिछले साल ही जो विश्व में डेमोक्रेसी का पूरा का पूरा मापदंड होता है, उसमें भारत को पार्शियल डेमोक्रेसी की संज्ञा दी गई थी। फ्रीडम इन वर्ल्ड दो हज़ार इक्कीस में डेमोक्रेसी अंडर सीज, जिसमें साफ साफ कहा गया था कि भारत के भीतर जो लोकतंत्र है वह बहुत ही जटिल स्थिति में है, यहाँ पर खुलकर लोकतंत्र नहीं है। और जो घटनाक्रम हम आपसे शेयर कर रहे हैं, जो हमें दिखाई दे रहा है, पूरी दुनिया को दिखाई दे रहा है, वह इस बात की तस्दीक करता है कि भारत में लोकतंत्र पर खतरा कितना गहरा, कितना बड़ा है। सुकून की बात यह है कि एक तरफ जहां zakia jafri न्याय की लड़ाई नहीं छोड़ती, वहीं दूसरी तरफ उनके पक्ष में खड़े होने वाले लोग आज भी देश की राजधानी दिल्ली से लेकर तमाम जगहों पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, सिटीजन प्रोटेस्ट हो रहा है। शायद एक बात बहुत साफ है कि जिस तरह से एक एक करके तमाम लोगों को जो न्याय के पक्ष में खड़े हैं, जो इंसाफ के पक्ष में खड़े हैं, निशाने पे लिया जा रहा है, उसमें अगर ये कड़ियां नहीं जुड़ी तो मीलॉर्ड मीलॉर्ड की जरूरत कितनी रहेगी, न्यायपालिका की जरूरत कितनी रहेगी, इस बारे में मशहूर शायर गौहर रजा की जो नज्म है मीलॉर्ड, उसकी चंद लाइनें आपके लिए भी पेश हैं। शुक्रिया।
हाँ, मेरा जुर्म है संगीन, बहुत ही संगीन। मैंने इस दौरे ज़बाबंदी में लब कुशाई की जो जुर्रत की है, जुर्म है। जुर्म की जो चाहे सजा दें मुझको। आप हैं ज़िल्ले इलाही my Lord, आपका काम था इंसाफ तो इंसाफ करें, आपका काम था इंसाफ तो इंसाफ करें। आप आज़ाद हैं इंसाफ को जो चाहे शक्ल दें मंजूर, आप आज़ाद हैं इंसाफ को बदला कर दें, आप आज़ाद हैं इंसाफ को बदला कर दें, आप आज़ाद हैं इंसाफ को लब सीने का औजार बना दें my Lord. आप इंसाफ के खंजर से हर एक उंगली को काट कर फेंक दें और काटें तो कुछ ऐसे काटें कोई उंगली किसी हाकिम पे कभी उठ ना सके। आप आज़ाद हैं इंसाफ को एक बेत में ढालें जिससे सर उठाए कोई गर, उसको सजा दें जैसे कोई स्कूल के बच्चों को सजा देता है। हाँ, मेरा जुर्म है संगीन, बहुत ही संगीन, आप जो चाहे सजा दें मुझे, आप जो चाहे सजा दें मुझको। गर इजाजत हो तो कुछ और भी मैं अर्ज करूं, गर इजाजत हो तो कुछ और भी मैं अर्ज करूं। हमको इतिहास बताता है कि हर दौर खिज़ां में यूं ही फूल खिलते हैं तो खिलते ही चले जाते हैं। एक बादल किसी कोने से उभरता है कहीं, और सहरा पे बरस जाता है। एक बादल किसी कोने से उभरता है कहीं और सहरा पे बरस जाता है। नंगे पेड़ों की किसी शाख पे बैठी कोयल गाने लगती है तो गाती ही चली जाती है। यूं ही हर सिमत से आती है सदा, वादियां गूंजने लगती हैं उसी नगमे से। और कोई कितना भी चाहे कि उसे कैद करे, और कोई कितना भी चाहे कि उसे कैद करे, नगमा हर कैद से आज़ाद बिखर जाता है।